कि नमस्कार मेरी किसान बाईउव हमारे इस चैनल किसान क्लीनिक सेंटर में आपका स्icamente है किसान बाइव आपका समय वरबादना करती हुए हम आज आपको बताएंगे केल्डायन पोर्जी के बारे में इसकी अंदर केले में आपको बता दूँए इसका यूज अपन दान की फसल पर करते हैं इसकी अंदर क्या होदा एक सांदार टेक्निकल है जो नेरी टॉक्सिन समूं का कीट ना सके इसका यूज किया जाता है जैसे इल्ली सुंडी और थोड़े जुद्ने भी छोटे मोटे कीट होते हैं मत पढ़ा ली गए उप्युक्त कीट ना सके किसान भाईयो केलड़न पूर जी द्रण कीट ना सके जो लंबी समय थक कीटों पर नियंतर रखता है जैसे इसका चड़काव करने से लगवाग एक एक डेड़ दो महीने तक कोई भी कीट अपनी पसल पर अटेक नहीं कर पाता कि किसान भाईयो तो इसके कैसे कार्य करता है किसान भाईयो यह एक अंतर प्रवाई कीट ना सके जो उधर विसक्रियां द्वारा कीटों पर नियंतर रखता है केलड़न पूर जी एस पी को सामानत है प्रियोग में आने वाले जैसे इसका चुड़काव कीट ना सकोंगे और साथ मिला कर किया जाता है किसान भाईयो यह अपनी दान की पसल पर जैसे पत्ती मोड़क तनाचे दग बेल मेगट इल्ली सुंडी जितने भी कीट होते हैं उन पर इसका संदर रियल्ट है किसान भाईयो इसकी उप्योग की मात्रा क्या है इसको लगबग साथ साड़े साथ साड़े साथ से दस किलोग्राम प्रती एकड़ के साथ से अब किसान भाईयो इसका च्छड़काव कर सकते हैं इसका च्छड़काव बहुत ही जरूरी है किसान भाईयो क्योंकि इसका अगर अपन च्छड़काव जैसे अपनी फसल लगी हुई है जैसे अपने रुपाई कर दीदान की कम से कम 10 से 15 दिन हो गए हैं उसके बाद जो फ़श्ट अपन खाद दे दे हैं किसान भाई हो तो इसको मिलाकर उसका च्छड़काव करें तो अपनी फसल लगबाग दो महीने तक सुरच्चित तो रही सकती है क्योंकि और मतलब अच्छे रियल्ट भी हैं इसके इस सिससे क्या है अपनी फसल सन को नुकसान नहीं होगा और अच्छे से क्ल्ये भी बना जायेगी बढ़ी चीज है कीट ना सके इसका छलकाव जरूर से जरूर करने कसंदा भाई हूं अगर अपन को पसल सुर अच्छे दरखना है तो इसका अच्छल का जरूर करें ना ज्यादा मेंगी आती है बहुत ही सांदार इसकी रेजल्ट हैं धन्यबाद मेरे कसन भाई हूँ अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि आने बाले वीडियो मैं भी हम आपको यसी जानकारी देते रहेंगे जिससे आपको आपकी फसल में ज्यादा है जाना उत्पादन बढ़े सके दन्यबाद मेरे भाई हूँ